आज बेतिया कोर्ट में Manish Kashyap की पेशी होनी थी, यानी कि सदैव हाजिर Manish Kashyap होने वाले थे और खबर निकल कर आई कि आज भी Manish Kashyap को बेतिया कोर्ट में नहीं लाया गया। इसी पर बात करेंगे, क्या लग रहा है क्यों नहीं Manish Kashyap को लाया जा रहा है? इससे पहले भी डेट
Manish Kashyap एक शेर है और एक सुनामी को लाया नहीं जा सकता है, इसलिए क्योंकि सत्ता के गलियारे में सत्ता डगमगा जाएगी और सत्ता जो है अपने आप छोड़ना पड़ जाएगा आम आवाम की वजह से।
हम्म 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 फिलहाल तो Manish Kashyap के ऊपर एनएसए लगा है और उनकी कोई सुनवाई भी नहीं हो रही है।
फिर लागा नहीं है, लगाया गया है, लागा नहीं है, लगवाया गया है।
आप शेयर कह रहे हैं। हम्म हम्म हम्म
ये चीज़ आप स्पष्ट हो जाए कि लागा नहीं है, लगवाया गया है, क्योंकि दोषी जब व्यक्ति था तो उसे केंद्रीय कारागार यहाँ के डिस्ट्रिक्ट में या राज्य में रखा जा सकता था, लेकिन आउट ऑफ स्टेट भेजने का मतलब कि लागा नहीं, किया नहीं, कराया गया है, लागा नहीं है, लगवाया गया है।
हम्म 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 हम्म
एनएसए यहाँ लाने में दिक्कत है, जो अल्टीमेटम चौरासी दिन का जाने हैं ना, तो चौरासी मिनट के लिए भी वो ला देंगे तो उनकी सत्ता डगमगा जाएगी, इसलिए वो नहीं ला सकते हैं।
यहाँ लाने में क्या दिक्कत है Manish Kashyap? चौरासी मिनट में सत्ता कैसे डगमगा जाए?
डगमगा जाएगी तभी ना एक सीएम और एक प्रधानमंत्री की आने पे जितनी फौज की व्यवस्था नहीं हो पाती और जितनी सेना की, उससे ज़्यादा एक आम जन की आने के लिए उतनी सेवाएं और सुविधाएं प्रशासन को देकर और पूरा फुली तैयारी करके यहाँ पे व्यवस्था किया गया, उसके बावजूद भी डेट सुनिश्चित करके नहीं लाया गया।
हाँ हाँ। हम्म क्या लग रहा है जिस तरह Manish Kashyap को लेकर चर्चा हो रहा है कि अभी बहुत लंबा दिन रहेंगे, इस पर क्या कहिएगा?
ये एक आपको बता दें कि ये एक सोची समझी साजिश है, इलेक्शन तक उनको रखा जाएगा किसी भी पीरियड में। इलेक्शन के समय देखिएगा आप, पार्टी अपना नाम कमाएगी, उनके पोस्टर और उन, उनके नामों के जरिए नेम फेम कमाएगी और अपना पार्टी बहुमत में लाएगी। सरकार जो भी है, क्षेत्रीय हो या राष्ट्रीय हो, उनको जो नहीं लाएगी बाहर, उसका बिहार के जो भी आमजन है सब कोई विरोध करेगा और जो लाएगी उसके साथ पूरा रहेगा बिहार का आमजन।
अच्छा, आपको नहीं लग रहा है कि बीजेपी अब खुलकर Manish Kashyap के साथ आ रही है?
बीजेपी अगर ला रही तो हमें जहां तक मालूम है कि बीजेपी चाहती तो बाहर आ सकते हैं, लेकिन बीजेपी भी जो है अपने फॉलोअर को बिटोरने का काम करे सिर्फ उनके नेम फेम से, उनको लाने का नहीं सोच रही है, ये स्पष्ट दिख रहा है।
हम्म हम्म
नहीं तो दो एक प्रदेश अध्यक्ष और एक पूर्व डिप्टी सीएम बोल रहे हैं, उसके बावजूद भी क्या बात है कि उनके बिहार में भी नहीं लाया जा रहा है।
मनोज तिवारी बोल रहे हैं। हाँ।
सिर्फ एक वो भी कानूनी प्रक्रिया के दौरान कोर्ट में हाजिर होने के लिए भी नहीं लाया जा रहा है। इतनी सरकार और प्रशासन नाकाम हो चुकी है बिहार की।
न्यायालय जब खुद Manish Kashyap को करे कि सदैव कोर्ट में पेशी करना है, तो क्या लग रहा है कि न्यायालय के बातों को भी नहीं माना जा रहा है?
यहाँ सरकार अपने आप में ऐसे हुकूमत चला रही है, ये राजशाही फरमान चला रही है।
हम्म हम्म
आपको बता दें कि राजशाही फरमान जब तोड़ दिया गया उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बावजूद भी आज जो यहाँ की सरकार है वो राजशाही फरमान चलाती है और जिसमें प्रजाओं का कोई मोल नहीं होता है, सिर्फ राजा जो हुक्म करते हैं वही हो, होता है और वही राजशाही फरमान चलाने का काम हो रहा है बिहार में।
हम्म हम्म
बिहार के आम जनों को यहाँ पर कीड़ा मकोड़ा की तरह कुचला जा रहा है और उसी प्रकार से समझा जा रहा है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं समझा जा रहा है। नहीं तो अगर ऐसा रहता कानून व्यवस्था पर अगर विश्वास जिस प्रकार आम जनों का है, अगर कानून व्यवस्था इतनी मजबूत रहती और सुदृढ़ रहती तो शायद Manish Kashyap आए हुए थे, दो बार तीन बार जो डेट सुनिश्चित हुआ उसके बावजूद भी नहीं लाया गया। क्या दिक्कत है प्रशासन को और क्या इतना कमजोर हो गया बिहार सरकार की प्रशासन और कानून व्यवस्था की? एक आदमी आम जन को बगैर कोई पद पावर और बगैर कोई सेलिब्रिटी है, बगैर कोई धनिक और बगैर कोई स्टेट घराना से बिलोंग करने वाला अगर लड़का कहीं अगर गया है कोई धारा में और उसे लाया जा रहा है, फिर भी सरकार और प्रशासन सब डगमगा रही है, डेट सुनिश्चित करने के बावजूद भी नहीं ला रही है, प्रशासन के अलॉटमेंट जारी करने के बावजूद भी नहीं ला रही है। क्या दिक्कत है भाई? ये है बिहार का तिलिया चरित्र और ये है यहाँ के राजतंत्र का तिलिया चरित्र और ये राजशाही फरमान का हुकूमत।
अच्छा, कुछ लोग कह रहे हैं कि Manish Kashyap जो भविष्यवाणी करके गए थे कि अगर हम जेल जाएंगे तो 180 दिन के अंदर में सरकार गिर जाएगी, और वैसा ही अब देखने को मिल रहा है, इस पर क्या कहिएगा?
यही आपको बताए हैं कि जो भी यहाँ के पार्टी है फॉलोअर बिटोर रही है और बता दें कि उनकी सरकार गिरनी सुनिश्चित थी, लेकिन इसीलिए उनको दूर रखा गया कि शायद दूर रहने से लोगों के अंदर का प्यार उनके प्रति कम हो जाए और सरकार और मेरा गद्दी बरकरार रहे।
हम्म।
अग ये प्यार तो इतना उमड़ कर बह रहा है सैलाब की तरह, जिस तरह दार नहीं आता है मानसून में, उस प्रकार से हमेशा जब भी डेट सुनिश्चित होता है ना, बिहारवासी 1400 करोड़ की आबादी वाले बिहारवासी सभी के अंदर एक उमड़ान सा ऐसा अंगड़ाई लेता है जो तूफान के भांति चलता है और साढ़े छः सौ फोर्स नाकाम हो जाते हैं और फिर बाधित कर दिया जाता है।
क्या लग रहा है कम हो रहा है लोगों का प्यार? हम्म। हम्म। हम्म।
डेट सुनिश्चित किए हुए सरकार और कोर्ट की सब फेल कर दी जाती है और नहीं लाई जाती है।
आप लोग किसके साथ हैं? Manish Kashyap को सपोर्ट कर रहे हैं?
Manish Kashyap के साथ नहीं, Manish Kashyap एक एक व्यक्ति है, Manish Kashyap के विचारों के साथ हैं, जो उसने कुछ ऐसे कार्य किए हैं समाज के लिए, समाज की उत्थान की बात की है, शिक्षा व्यवस्था हो, स्वास्थ्य व्यवस्था हो, जो उन्होंने किया है वो शायद रहे या न रहे, लेकिन वो जो कर दिया है गिलगा वो अमर रहेगा, अटल अमर रहेगा।
हम्म। जाते जाते क्या कहिएगा?
जाते जाते यही कहेंगे बिहार वासियों से कि आपने एक लाल को ऐसे बनाया कि जिसे देखकर पूरे सरकार डगमगा गई, तो आपके यहाँ 12 लाख से ज़्यादा ऐसे लाल हैं जिसे, जिनके हाथों को शायद आप मजबूत करेंगे तो ये सत्ता नहीं, ये पूरे जो राष्ट्र की सरकार है सभी डगमगा जाएगी और आपकी जो भी विचारधारा और जो सोच होगा समाज को आगे बढ़ाने का और उच्च स्थान देने का वो मिल पाएगा।
हम्म।
तो आप सब भी अपने लाल को ऐसे ही मजबूत करिए और इतना जरूर बनाइए कि शायद उस गलियार सत्ता के गलियारों वाले का सत्ता छीना जा सके या न जा सके, लेकिन आपका लाल आपके हक के लिए लड़ सके और हक मांग सके।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
धन्यवाद आप।